जैन सातियों कैसे हैं आप सब लोग उम्मीद करता हूँ सब यह अच्छे होंगे सातियों आज हम बात करने वाले हैं कि B.A.D. करने के क्या क्या फायदे हैं तो B.A.D. करने के बाद आपको कौन-कौन से आप्शन्स मिलते हैं गौर्मेंट सेक्टर में प्राइवेट सेक्टर में आप किस क्लास तक टीचर बन सकते हैं टीचिंग के लाबा आपके पास क्या क्या ओप्शन्स हैं B.A.D. करने के बाद में तो एक एक पॉइंट में आपको deeply explain करने वाला हूँ तो यदि आप भी जानना चाहते हैं कि B.A.D. के क्या-क्या फायते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है और साथ के साथ मैं आपको एक चीज और आपको clear करने वाला हूँ वीडियो आपके लिए बहुत महत्पूर इसलिए भी होने वाली है कि यदि आप B.A.D. करना चाहते हैं तो मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि B.A.D. करने का सही तरीका क्या है तो वीडियो बहुत महत्पूर है वीडियो को अंतक देखतरिएगा तो चलिए साथियो बिना किसी तरीके करते हैं आपके वीडियो को सुरू साथियो वीडियो सुरू करने से पहले मैं आप से कहूँ है अधिया आप इस चैनल पर नए है तो सबसे पहले चैनल को सस्क्राइब कर लिए और बेल आइकन को प्रेस कर लिजेगा क्योंकि एडिकेशन से जुड़ी कोई भी अपडेट होती है पीजी में ये नहीं आता है होता हमारा ग्रेजविशन के बात में है लेकिन हमारा ये पीजी के अंदरगत नहीं आता है यानि कि आप इसमें अंदर ग्रेजविट ही रहते हैं किलियर है आपको अब इसके बात में हम बात करते हैं कि बीएड करने के बाद में आप क्या-क्या बन सकते हैं तो साथ यह जो बीएड करने के बाद में हम बनते हैं तो हम टीचर बनते हैं अब टीचर के लिए सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि आपको दो एक्जाम देने होते हैं यानि कि आप जैसे यदि सेंट्रल के एक्जाम रहते हैं टीचिंग के लिए जैसे आपको उत्तर प्रदेश की बात करें तो इस तरीके से अलग लग नाम से इनको जाना जाता है अब यह जो एक्जाम होते हैं किसलिए होते हैं इसकी बात करते हैं तो साथी जो हमारा सीट का के लिए उसमें यदि आप उस एक्जाम को क्लियर कर लेते हैं तो एक्जाम क्लियर करने का मतलब है कि आप के लिए टीचर बनने के लिए जब भारत वर्स में जो हमारे राज के विस्विध्यले हैं, जो हमारे राज के इंटर कॉलेज हैं, उन में जब वेकिंसी निकलती हैं, तो आप उनके लिए apply कर सकते हैं, आप तभी apply कर सकते हैं, जब आपने CTAD का exam के लिए किया हुआ हो, और CTAD के लिए eligibility criteria है, form fill करने का वो क् किया हुआ हो यह आपने डियलेट किया हुआ हो तो अब बी एड किया हुआ है तो उसके बाद में आप एक्जाम किलियर कर लेते हैं तो फिर उसके बाद में आपका सूपर टेट के एक्जाम होता है अलग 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 प्रक्रिया है उसके बाद में भी आपका यही है condition कि आप ने TAT का ज़िए exam clear कर लिया है तो ऐसा नहीं है कि आप teacher बन गए है इसका मतलब यह है कि आप teacher बनने के लिए eligible हो गए है आप जब भी government की vacancy आती है तो उसके लिए आप form fill कर सकते हैं यानि जो state government की vacancy आती है teacher की तो उसमें आप फिर form fill कर सकते हैं यदि आपका state government का जो आपका TAT का paper है वो clear हो जाता है तो यह clear हो गया होगा आपको अब इसमें एक बच्चों का confusion है कि B.Ed में हम किस class तक के teacher बन सकते हैं तो साथ ही मैं आपको clear करता हूँ कि यदि आपने B.Ed किया है और B.Ed करने के बाद में आप जो है first class से लेकर और tenth class तक teacher बन सकते हैं तो यानि कि first से लेकर आप tenth class तक के teacher बन सकते हैं अब इसमें कुछ conditions हैं वो भी मैं आपको आगे बताऊगा अब आपको बात करते हैं कि यह तो हो गया हमारा teaching के लिए यानि कि आपने B.Ed कंप्लीट किया है तो आप teaching की तरफ जा सकते हैं दूसरा है यति आप अपना school चलाना चाहते हैं तो B.Ed करने के बाद में आप अपना school भी चला सकते हैं यानि कि आप अपना school विरन कर सकते हैं आप अपना CBSC वोड का UP वोड का अपने state का जो आप अपने school चला सकते हैं साथ के साथ जब आप B.A.D. कर लेते हैं तो B.A.D. करने के बाद में आप अप अपना PhD के लिए भी अपलाई कर सकते हैं क्योंकि जो M.A.D. है आपको वो क्या है PG कोर्स है और M.A.D. के बाद आप डिरेक्ट आप क्या कर सकते हैं PhD के लिए अपलाई कर सकते हैं यानि कि रिसर्च के लिए आप अपलाई कर सकते हैं तो यह भी आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है कि आप यदि टीचिंग में जाना चा है या फिर आप एजुकेशन काउंसलर है तो उसमें भी आप बीएड होना चाहिए यानि कि बीएड आप यदि किये हुए हैं तो आपको बहुत ज़्यादा है नेक्स्ट है आपको नेक्स्ट पॉइंट है कि यदि आप बीएड कर लेते हैं तो बीएड करने के बाद आप बीएड करने के बाद में यदि आपकी गॉर्मेंट जॉप नहीं लग पाती है तो यह जो आपके प्राइवेड शेक्टर के स्कूल है चाहे वो आपका सीबी एसी बोर्ड के हैं या फिर यूपी बोर्ड के हैं तो उसमें भी आप टीचिंग के लिए कम से कम आप मिनिमुम बीएड होना चाहिए यानि कि आपने कम से कम बीएड किया वो हो तो उनी को अब आपको रखा जाता है तो यदि आपकी गॉर्मेंट जॉप भी नहीं लग पाती है तो आप ऐस प्राइवेट टीचर के तोर पर काम कर सकते हैं बीएड करने के बाद आप अपना जो प्ले स् से आप अपना कमप्लीट करके आते हैं अब मैंने आपको बताए कि जो बीएड है बीएड आपका पोस्ट ग्रज्वेट डिगी प्रोग्राम नहीं है ये क्यासा है आपका बड़ी अंडर्ग्रेडवेट में आता है अब यति बीएड कर लेते हैं तो बीएड करने के बाद साथ में अपना PG complete किया हुआ हो यानि कि आपने PG भी किया हुआ हो या फिर आपने PG complete किया हुआ हो आपका बीएड भी ऐसा नहीं है कि mandatory हो के बीएड भी आपने किया हुआ हो तो उस case में आप कही न कहीं पीछे रह जाते हैं तो मैं आपको आप यदि आप बीएड करते हैं तो साथ के साथ आप अपना PG कोर्स भी एपलाई करें यानि कि जैसे आपने बीए किया है तो बीए के बाद में आप अपने बीएड में अपने एंडॉल करा दिया तो बीएड क्या है भी आपका regular course है regular आपका बीएड कोर्स है अब उसके साथ साथ आप अपना क्या कर सकते हैं में कर सकते हैं डिस्टेंस से प्राइवेट मोड से उपन मोड से तो आप कर सकते हैं आपकी जो दौनर डिग्री होंगी वह पूरी तरीके से वैलिड होंगी पूरी तरीके से आपकी मानने होंगी तो होगा आपके कहीं पर वही PGD के फॉर्म भी आते हैं तो फिर आप वह भी अपने फिल कर सकते हैं यदि आपको UGC NET का एक्जाम फॉर्म करना है तो वह भी आप अपना फिल कर सकते हैं किसके वियाप पर वही आपने जो PG किया है उसके वियाप पर आप फॉर्म कर सकते हैं तो मैं आ आपने become किया है तो आप m.com के लिए साथ के साथ अपना enroll कर सकते हैं private से distance mode से या फिर open mode से तो यह आप अपना जरूर apply कीजिएगा तो साथ यह almost मैंने सब सारी चीज़ें आपको clear कर दी है यदि अभी भी आपको कोई doubt या question रह गया है बेड को लेकर तो आप मेरे से comment box में कुछ नई अपडेट के साथ तब तक के लिए जय हिन जय भारत